आज की इस वीडियो में दोस्तों हम E shram card से रिलेटेड एक बहुत बड़ी update लेके आए हैं। दोस्तों E shram card की तरफ से एक बहुत बड़ी update निकल के आ चुकी है। जिन लोगों ने E shram card बना लिया है वो लोग इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। तो फिलहाल दोस्तों बात करते हैं इस वीडियो की, यहाँ पे E shram card से रिलेटेड क्या update निकल के आई है। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, तो कुछ इस तरह का मैसेज आ रहा है इस समय सभी लोगों के पास, सभी के मोबाइल फ़ोन पे यहाँ पे इस तरह से मैसेज आता है इस समय। और यहाँ पे लिखा है ई श्रम पर अपना vartman Pata update करें, सीएससी या e Shram dot G O V dot in पर जाएँ। इनके कहने का मतलब है, इस मैसेज के आने का मतलब ये है कि आप अपना पता update कीजिए। अब दोस्तों पता update करने के लिए ये क्यों बोल रहा है और किन किन लोगों को यहाँ पे ये पता update करना है, यहाँ पे मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। पहला तो दोस्तों पता उन लोगों को update करना है, मान लीजिए आप दिल्ली में रहते हैं और आप जॉब करने के लिए राजस्थान के मान लीजिए जयपुर सिटी में जाते हैं। आप दिल्ली में रहते हैं लेकिन आपको जॉब के लिए जयपुर जाना है, तो आपका address वो पड़ा होगा जो आप इस समय जहाँ पे रहते हैं। मतलब आपने address तो दिल्ली का डाल रखा होगा और आप रहते हैं जयपुर में, जॉब करने जाते हैं जयपुर, तो यहाँ पे आपको जयपुर का पता डालना होगा और इसीलिए ये पता आपको update करने के लिए बताया गया है। पहला तो दोस्तों ये हो गया। इसके बाद दोस्तों सेकंड क्या है कि दूसरे लोगों को किन को पता update करना है। सेकंड दोस्तों उन लोगों को पता करना है update कि आपका आधार कार्ड है। अब आपने जो आधार कार्ड में address डाला था पहले, वो ही ई address जो है E shram card में भी आपने डाल दिया, लेकिन अब आपने अपने आधार कार्ड को update करा दिया है, अगर address चेंज करा दिया है तो यहाँ पे आपको address फिर से चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस मैसेज के आने का मतलब बस यही है, अगर आपने अपना address बदला है तो आप यहाँ पे update कर दीजिए, अगर नहीं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप पता update मत कीजिए। या आपको लगता है कि हमने कोई भी अदर गड़बड़ की है address में पहले ही, तो आप उसको भी update कर सकते हैं। फिलहाल अगर आप जानना चाहते हैं वीडियो के माध्यम से कि पता कैसे update किया जाएगा, अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे पता update कर सकते हैं, तो उसके लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में यस लिख करके बता दीजिए। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे कि आप पता को कैसे update कर सकते हैं, यानी कि address कैसे चेंज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। Thank you.